आज की वीडियो में देखिए कुछ आसान kitchen tips जो आपकी रोज़ के लाइफ को इजी बना देंगे। हम सब जानते हैं दालों का अच्छी तरह सोक होना बहुत ज़रूरी है ताकि वो हमारा हाजमा ख़राब ना करें और उनका प्रोटीन हमें मिले। साथ में दालों का गलना भी ज़रूरी है। दाल मखनी बनाने के लिए मैंने राजमा और काली दाल भिगोई है। रात भर मैंने इसको आठ घंटे के लिए पानी में रखा था धोकर और अब मैं इसमें बेकिंग सोडा और नींबू निचोड़ के पकाने रखूँगी ताकि वो अच्छी तरह से गल जाए। हम सिर्फ बेकिंग सोडा डालें और कोई भी खटास की इंग्रेडिएंट ना डालें तो सोडा काम नहीं करेगा। इस तरह से पकाने से दाल अच्छी तरह से गल जाती है। आप ये ट्राई करिए और आप आप ज़रूर फ़र्क देखेंगे कि दाल आसानी से गल जाता है पाँच, चार से पाँच सीटी में। हमें चाहिए होते हैं तीन चार पत्ते पुदीने के, लेकिन सब्ज़ी वाला हमें पूरी बंडल दे देता है और हमारे पत्ते फ्रिज में रखे रखे वेस्ट हो जाते हैं, तो ये बहुत जल्दी ख़राब होते हैं। इनको धोकर टॉवल के बीच में हल्के हाथ पोंछ लेना और ट्रे में इस तरह से आप बिखेर लेना। ऐसे ट्रे में बिखेर के घर के अंदर ही शेड में रखना है, धूप नहीं दिखाना है। और इसी तरह आप मेथी, करी पत्ता और भी कोई पत्ते हैं आप वैसे इनको ड्राई कर सकते हो। ये इस तरह से सूखने लगेंगे शेड के नीचे रखने से, धूप में काले पड़ जाएंगे। तो ये आपका सूखा पुदीना तैयार हो गया। और डिपेंड करता है समर है या विंटर है, समर में जल्दी हो जाएगा, सुबह रखेंगे तो शाम में तैयार हो जाएगा और विंटर में शायद डेढ़ दो दिन लग सकते हैं। और किसी भी घर के कोने में टेबल के ऊपर आप रख दीजिए। ये देखिए ड्राई हो गया और इसको किसी भी डब्बे में आप स्टोर करके रखिए और पूरे साल जब तक आपको चाहिए आप इनको यूज़ कर सकते हो। बस ड्राई हाथों से इनको निकालना है, अगर आप गीले हाथ लगाएंगे तो ये सड़ जाएंगे। तो ये देखिए ड्राई करी लीव्स, पुदीना और कसूरी मेथी मैं बना के रखती हूँ, ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है, पैसे बच जाते हैं और हमारा वेस्टेज भी नहीं होता घर का सामान। अभी हमने पुदीना के पत्ते सुखाए और पत्ते सुखाने के बाद हम डंठल छोड़ देते हैं, तो वो डंठल से मैंने ये पॉट में पुदीना लगाया है। आप भी कर सकते हो। तीन इंच जितना डंठल आप ले लीजिए और थोड़े से पत्ते ऊपर रखे तो आपको समझेगा कि सीधा कौन सा है। ये देखिए तीन दिन बाद इसमें छोटे-छोटे पत्ते आने लगे हैं, मतलब ये नीचे रूट्स बनाने शुरू हो गया है और कुछ मुरझा जाएंगे, मतलब वो वर्क नहीं करने वाले, आप बाद में उनको हटा सकते हो। ये दो हफ्ते बाद का है और इसमें देखिए आप कुछ स्टेम्स बहुत अच्छे से ग्रो हो गए हैं। ये बिल्कुल कटिंग के लिए तैयार है। इनको आप अपने चाय में या किसी भी रेसिपी में यूज़ कर लो। और जैसे हम कटिंग करते हैं वहाँ से और दो तीन ब्रांच निकलने लगते हैं, इससे हमारा पौधा घना होने लगता है। किचन गार्डन के लिए सबसे खूबसूरत और बहुत इजीली उगने वाला mint cold drink bottle, ceramic, plastic किसी भी कंटेनर में ग्रो हो सकता है। भिंडी की सब्ज़ी बनानी हो तो ढेरों भिंडी काटनी पड़ती है और चाकू में बहुत ही स्टिकी सा लिक्विड चिपक जाता है और पानी से धुलता नहीं है। नैपकिन से पोंछो तो नैपकिन को भी धोने में तकलीफ़ हो जाती है। ऐसे में आप नींबू का जूस नाइफ़ के दोनों ओर लगा दें तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है और नाइफ़ पर ज़रा भी स्टिकीनेस नहीं रहता। अगली बार भिंडी काटते समय इस टिप को ज़रूर याद रखिए। लहसुन छीलना और साफ़ करना ये बहुत ही मेहनत मशक्क़त का काम है। मॉर्निंग में या जल्दी जल्दी में खाना बनाते वक्त काफ़ी प्रॉब्लम हो जाता है। तो आप प्लानिंग से 10 मिनट पहले कुछ लहसुन की कलियाँ गर्म पानी में या सादे पानी में सोख करके रखिए तो ये आसानी से साफ़ कर पाएंगे। और लहसुन के छिलटे जब इधर उधर उड़ने लगते हैं तो उनको पकड़ना बहुत मुश्किल होता है और फ़ैन चालू हो तो सब फर्नीचर के नीचे ये उड़ जाते हैं। तो ऐसा आप कंटेनर रखें जिसमें आप कचरा इकट्ठा करो, जैसे ग्लास या टम्बलर, कोई भी ऊंचा सा, जिससे छिलटा उड़कर इधर उधर नहीं बिखरेगा। देखिए अभी इसका कोना कितना सॉफ्ट हो गया है पानी में सोख करने की वजह से, और इसीलिए छिलटा मैं साफ़ कर पा रही हूँ। इस टिप को ज़रूर ट्राई कीजिए। चलते हैं अगले टिप की ओर। शॉप से लाए हुए पनीर को चार दिन तक बिल्कुल फ्रेश कैसे रखें, आइए देखते हैं। मैंने ये दुकान से लाया हुआ पनीर एक कंटेनर में रखा और उस कंटेनर में मैं पूरा पानी भर दूंगी। पनीर पूरा उसमें डूब जाना चाहिए, इतना मैं पानी उसमें भर के एयर टाइट उसका लिड लगा कर फ्रिज में रख दूंगी। और अगले सुबह अगले दिन जब भी मुझे समय मिले मैं वो पानी बदल दूंगी और फ्रेश पानी कंटेनर में वापस भर दूंगी और फिर से उसे स्टोर कर दूंगी। इस तरह मैं तीन से चार दिन उसे मैं हर रोज़ पानी बदलती रहूँगी। और जब मुझे पनीर यूज़ करना हो, पंद्रह से बीस मिनट पहले रेसिपी में उसे यूज़ करने से पहले मैं उनको जैसे शेप चाहिए उस शेप में काट कर एक बाउल में ले लूँगी। अब उस बाउल में मैं गर्म पानी डालकर गर्म पानी में इस पनीर को 10 मिनट रहने दूंगी। तो पनीर बिल्कुल ताज़े से भी ज़्यादा सॉफ्ट और एकदम फ्रेश लगेगा और अब आप उसको रेसिपी में यूज़ कर सकते हैं।
वेट लॉस, हेयर हेल्थ और स्किन हेल्थ के लिए मैं आंवला, विनेगर और वाटर का मिक्सचर लेती हूँ एवरी मॉर्निंग एम्प्टी स्टमक। दोस्तों, ये kitchen tips का ही वीडियो है, मैं आपको कोई मिल्क शेक की रेसिपी नहीं बता रही हूँ। एक्चुअली मुझे किसी ने पूछा था कि आपका जार एकदम शाइनी कैसे लगता है इतने यूज़ होने के बाद भी। तो मेरा ये टिप है कि मैं जैसे इसे यूज़ करती हूँ, ये देखिए उसका अटैचमेंट, ये सब कुछ बहुत प्यार से मैं यूज़ करती हूँ और मैं खुद ही इनको क्लीन कर लेती हूँ। मैं ये मेड के लिए नहीं रखती क्योंकि उनका रफ़ यूज़ होता है और दूसरे बर्तन के साथ, ऑयली बर्तन के साथ रहने से हमारा जार ख़राब हो जाता है और बहुत देर पड़े रहने से कोई ना कोई दाग उनमें लग जाते हैं। इसलिए मैं उनको अपने हाथों से वॉश करके नैपकिन से पोंछ कर रखती हूँ, इसलिए वो एकदम न्यू लगते हैं। फ्रेंड्स, ये मेरे साथ हमेशा होता है कि मेरे हस्बैंड ना एक नया पैकेट खोल देते हैं बिस्किट का और बाकी के वैसे ही छोड़ देते हैं। तो इस बारिश के मौसम में तो एयरटाइट कंटेनर में रखे हुए बिस्किट भी सिल जाते हैं। तो मैं उसके लिए ना आपको एक ट्रिक बताती हूँ। एक पेपर नैपकिन में कोई से भी ब्राउन या वाइट राइस लीजिए और उन्हें ना अच्छी तरह से लपेट दीजिए इस तरह से और अच्छे से पैक करके बिस्किट के साथ में कंटेनर में रख दीजिए। चावल क्या करता है कि सारा मॉइस्चर, सारा गीलापन अब्जॉर्ब कर लेता और बिस्किट एकदम कुरकुरे और फ्रेश मिलेंगे आपको। दोस्तों, अक्सर हम मसाले रेडीमेड ही ले आते हैं जो इस तरह के पैकेट्स में मिलते हैं। कुछ मसाले ज़्यादा यूज़ होते हैं और कुछ मसाले कम यूज़ होते हैं, लेकिन अगर ये मसाले खुले रह जाएं तो ये बेस्वाद हो जाते हैं। किसी भी पकवान को जायकेदार बनाने के लिए मसालों का ख़ास ध्यान रखा जाता है और इनको अलग-अलग डिब्बों में पैक करना बहुत मुश्किल है। तो इस तरह के जो प्लास्टिक के क्लिप्स, क्लिप्स मार्केट में आजकल बहुत आसानी से मिल जाते हैं, उनसे आप इनको एयरटाइट सील कर लीजिए और एक ही डब्बे में सारे पैकेट्स को आप रख दीजिए। ध्यान रखिए कि ये डिब्बा स्टील का हो तो आपके मसाले एकदम फ्रेश रहेंगे, खुशबूदार भी रहेंगे। दोस्तों, बार-बार बाज़ार जाने की दिक्कतों से बचने के लिए हम घर में महीने दो महीने का राशन भर कर रखते हैं और जब हम इतना सारा सामान घर पर रखते हैं तो उनमें कीड़े और जाले लगने लगते हैं और स्पेशली दालों में तो जाले बहुत आसानी से लग जाते हैं। दाल के डिब्बों में अगर आप नीम की कुछ टहनियाँ तोड़कर साथ में स्टोर करें तो जाले और कीड़े लगने की प्रॉब्लम नहीं रहेगी। ये देखिए, मेरे पास में रखे हैं बहुत टाइम से और नीम के पत्ते इतने सूख भी गए हैं।
गाइस, मसाले के डिब्बों में स्टोर किया हुआ मसाला लंबे समय तक खुला रहने के कारण मॉइस्चर पकड़ लेता है। मॉइस्चर के कारण उनमें गुठलियाँ पड़ने लगती हैं। तो इसलिए अगर इनमें थोड़ा-थोड़ा नमक मिक्स करके स्टोर कर दिया जाए तो ये मसाले लंबे समय तक फ्रेश और टेस्टी रहेंगे और इनमें गुठलियाँ भी नहीं पड़ेंगी। तो दोस्तों, मसाले अगर फ्रेश रहेंगे तो खाना तो टेस्टी बनेगा ही। दोस्तों, किचन से निकलने वाले ऐसे वेस्ट को मैं फेंकती नहीं हूँ, कोई ना कोई यूज़ में लाती हूँ। जैसे मेरे मेड के यहाँ पे बर्ड्स हैं, उनको खिलाने के लिए मैं ये दे देती हूँ कुछ कैबेज वगैरह के पत्ते, और कुछ मैं कंपोस्ट बनाने के लिए रख देती हूँ। और ऐसी सब्जियाँ मैं वेज वेज स्टॉक बनाने के लिए यूज़ करती हूँ। वेज स्टॉक पुलाव में, सूप में डालने में यूज़ आता है। तो आप ही ये टिप ट्राई कीजिए। कम से कम किचन वेस्ट प्रोड्यूस करें तो हमारा एनवायरनमेंट अच्छा रहता है। और दूसरा मेरा टिप यहाँ पर ये है कि ऐसे जो नमकीन के बैग्स आते हैं उनमें ज़िपलॉक होता है, ऐसे बैग्स को आप वॉश करके क्लीन करके पोंछ लीजिए और इनमें फ्रीज़ करने वाली चीज़ें आप स्टोर कर सकते हो। जैसे मैं ये सब्जियों को आज फ्रीज़ कर रही हूँ, सब्जियों के जो छिलटे हैं उनको फ्रीज़ कर रही हूँ स्टॉक बनाने के लिए। आप मैं कई मैं इनमें कोकोनट भी रखती हूँ ग्रेट करके, और दूसरी भी कोई चीज़ रखनी हो तो ऐसे बैग्स में मैं यूज़ कर लेती हूँ। आशा करती हूँ कि मेरे वीडियो से आपको कोई ना कोई यूज़फुल बात सीखने मिल रही होगी।